फ्रेंड्स, मैं Naveen Kumar फिर से नए वीडियो में आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आया हूँ कि एक्सपोर्ट करने के लिए हमें गवर्नमेंट क्या फैसिलिटी देती है। अब गवर्नमेंट क्या फैसिलिटी देती है, बहुत सारी स्कीम देती है। हमको ये स्कीम जब तक नहीं पता होंगी जब तक हम किसी कंपटीशन में कम्पीट ही नहीं कर सकते। अब वो स्कीम्स क्या क्या होती हैं दोस्तों, बहुत सारी स्कीम है गवर्नमेंट की, हमको पता नहीं होती। सबसे पहली M E I S. M E I S क्या होती है? Merchandise export from Indian scheme. इसमें क्या होता है कि 2% से 5% तक हमको जो है रिबेट मिलेगा। और ये किस लिए होती है? ताकि हम किसी और वर्ल्ड से जो है हम कंपटीशन जो है लड़ सकें। तो अभी मेरे को एक बात और याद आ गई दोस्तों कि एक मेरे दोस्त ने पूछा था कि वेबसाइट के बारे में कुछ, तो हमको जो वेबसाइट बनानी है वो किस तरह की बनानी है। आप वेबसाइट का प्रमोशन करो, खूब अच्छे से करो, और कोई सामने वाला जो है जो उसमें एंट्री करे तो वो रुका रहे। तो मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताऊंगा। एग्जाम्पल, उदाहरण जो होते हैं हमारे जीवन के, ही क्या करते हैं, बहुत जल्दी समझाते हैं, बहुत जल्दी हमको वो बातें हमेशा याद रहती हैं। अगर कोई बात को हमने इस तरीके से व्यंग के रूप में या किस तरीके से बताया है तो हमको बहुत याद रहती है। बात है जब मैं नाइन्थ क्लास में था, नौवीं क्लास में, सरकारी स्कूल था, तो उसमें क्या होता है, बच्चे जैसे आधी छुट्टी में घर भाग जाते हैं, सब में ऐसे होता है। बट ऐसा नहीं है कि वो पढ़ते नहीं हैं, ज़्यादातर जो I S I P S सरकारी स्कूलों से निकलते हैं, क्योंकि उन्हें खुद से मेहनत करके पढ़ना होता है। एक चीज़ ये सबसे गलतफहमी है कि टीचर नहीं पढ़ाते। तो मैं भी अपने टीचर की बात बताऊंगा। हमारे जो टीचर थे, क्लास टीचर, बहुत खूंखार, इतने ज़्यादा खूंखार कि आप लोगों को मैं उनकी बात बताऊंगा कि वो लोग वो कैसे थे। मतलब वो क्या करते थे, एक सहतूत की एक टहनी तोड़ लेते थे, उसको क्या बोलते हैं, कामची बोलते हैं। कामची आपने कभी वर्ड नहीं सुना होगा शायद। और जो भी कोई बच्चा होता था उनकी क्लास में नहीं आता था, तो वो उस कामची से उसको मारते थे। तो वो बच्चा जो है बहुत, मतलब हम लोग बड़े डरे रहते थे। पहला पीरियड उनका होता था, लास्ट का पीरियड उनका होता था, ताकि बीच में क्लास में से कोई बंक मार के अपने घर ना चला जाए, फिल्म देखने ना चला जाए, इसलिए उनका मेन मोटो ये रहता था। अब उनसे हमने क्या चीज़ सीखी, अब आपने एक वेबसाइट बनाई, वेबसाइट से आपने अंदर बुला लिया, उनका तरीका क्लास के अंदर आने का था ना। अब उसके बाद में जो आपके प्रोडक्ट पे फोकस करे वो, वो किस तरीके से करेगा, तो उसके लिए वो क्या करते थे, उनका सब्जेक्ट था हिस्ट्री, और शायद मुझे नाइन्थ क्लास से पहले तक हिस्ट्री बहुत बोर सब्जेक्ट लगता था।
जब क्लास में हम बैठते थे तो वो जो पढ़ाते थे, जो उनका पढ़ाने का स्टाइल था वो इतना अच्छा था। द्वितीय विश्व युद्ध, एडोल्फ हिटलर ने क्या किया, अकबर ने क्या किया, बादशाह ने क्या किया, वो इतना उसको इंटरेस्टिंग बना देते थे कि हम लोग ना चाहते हुए भी उनको पूरा सुनते थे। और हमारे स्कूल का रिजल्ट हिस्ट्री में टॉप जाता था, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, क्योंकि मैंडेटरी था तो वो डंडी से पीटते थे तो प्रेजेंस तो पूरी रहेगी। हिस्ट्री में हम पूरे जाते थे, चाहे और बात एक अलग है। तो अब आपकी वेबसाइट में या किसी भी तरीके से आपके पास में कस्टमर आ गया, बट आपको अपने प्रोडक्ट को इस तरीके से दिखाना है कि वो उस पर मोहित हो जाए। एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा कि मेरे को एक बार बार ना व्हाट्सएप पे एक दोस्त मेरा मैसेज कर रहा है कि जो है सारी कमियाँ जो हैं लड़कों में होती हैं, आपने लड़कियों के बारे में कुछ नहीं बोला, आप महिलाओं के बारे में कुछ नहीं बोला। तो महिलाओं के बारे में मैं क्या बोलूँ? तो भैया मैं उनको ये कहूँगा कि बिजनेस करना है, एक्सपोर्ट करना है, तो केवल माइंड जो है आपको बिजनेस में फोकस करना है, इलू इलू के चक्कर में नहीं पड़ना। ठीक है भाई, अब आप भी खुश हो, ये भी खुश हैं, तो ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। हमारा जो दूसरा पॉइंट है, पहला मेरे को ध्यान नहीं है, अब दूसरा ही होगा शायद, S E I S scheme, service export from India scheme. इसमें क्या होता है, एक तरीके की जो है हमको एक मतलब एक ड्यूटी स्क्रिप्ट भी मिल जाती है। इसकी वैलिडिटी 18 महीने की होती है। ये हम किसी को आगे सेल आउट भी कर सकते हैं। ड्यूटी स्क्रिप्ट क्या होती है, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। जीएसटी फ्री है, जीएसटी नहीं लगेगी। हम लोगों को कैसे कम्पीट करना, बहुत बल्क में माल जाता है, 20 लाख रुपए का, 50 लाख रुपए का, 30 लाख रुपए का कंटेनर, अलग-अलग गुड्स के हिसाब से अलग-अलग वैल्यू बनती है। हमको जब पता होगा जीएसटी लग नहीं रही, ऊपर से गवर्नमेंट भी S E I S, M E I S ये स्कीम दे रही है, तो हम इसके ऊपर भी खेल के बहुत अमाउंट कमा सकते हैं। डोमेस्टिक बिजनेस में शायद इतना पॉसिबल नहीं है, बट जब तक ये आपको नहीं पता चलेगा तब तक आप जो है इसको समझ नहीं सकते। आप इसको एज ए बिजनेस लो, इसकी सब चीज़ बारीकियां समझो। अब गवर्नमेंट आपके घर नहीं आएगी, आपको इन्हीं चीज़ों से अपने आप से फाइंड आउट करना पड़ेगा। तीसरा होता है duty drawback, कैसे देखना है, कैसे कितने के, किस चीज़ का वो है। मैं कोशिश करता हूँ, मैं इसमें आई बटन में लिंक दे देता हूँ कि किस प्रोडक्ट पे कितना है, वो आप ढूंढ लें, ढूंढ लेंगे। सबसे पहले तो आपको पता नहीं चलेगा गवर्नमेंट की स्कीम्स क्या क्या हैं। चौथी स्कीम्स है हमारी duty exemption scheme, और पांचवी स्कीम क्या होती है, interest equalization schemes. ये सारी जो है गवर्नमेंट की अभी तक की स्कीम है। हो सकता है एक आधी और इधर उधर हो गई हो, मैं मेरी रिसर्च में ना हो या मुझे ना पता हो, आप खुद से ट्राई करें। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मैं बोलता हूँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने का मतलब ये है कि ये मेरे जो है, जो हमारे और जिनको नहीं पता, जो लोग पैसा खर्च नहीं कर सकते, उन लोगों तक मेरी रीच बढ़ेगी, पहुंच बढ़ेगी। तो आप लोग ये समझिए कि उन लोगों तक आप जो है ये मेरी वीडियो पहुंचा रहे हैं, उन लोगों को हेल्प कर रहे हैं।
तो इसी के साथ मैं अलविदा चाहूँगा, अगले वीडियो में फिर मिलूँगा। नमस्कार, धन्यवाद।